जो किसान भाई लंबे समय से खल बिनौला के भाव मंदे होने का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए एक अच्छी खबर है। 10 दिसंबर के बाद से ही खल बिनौला के भावों में मंदी आई है। ऐसे में जो किसान भाई स्टॉक करने की सोच रहे हैं, उनके लिए मेरे हिसाब से सबसे अच्छा समय है कि वो अपना माल खरीद कर लगा लें। पिछले दिनों में दक्षिण भारत में कॉटन की आवक बढ़ने से वहां का बिनौला और खल पंजाब हरियाणा में सप्लाई हो रहा था। इसमें रुकावट आने के बाद पंजाब और हरियाणा में खल बिनौला के भाव में सुधार देखा गया। लेकिन जिस हिसाब से वर्तमान में कपास की आवक घट रही है, उसको देखते हुए अंदाज लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में बिनौला और खल दोनों में तेजी बनने की संभावना है। बिनौला की तेल की बात करें तो यहाँ भी तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है। मंडियों में नरमा कपास की आवक घटने का सबसे बड़ा कारण है किसान भाई इस भाव पर कपास बेचने को कतई तैयार नहीं, उन्हें इंतजार है दस हजार से ऊंचे भावों का। ऐसे में यदि अनाज मंडियों में कपास की आवक घटती है तो आने वाले कुछ ही दिनों में जल्द ही नरमा कपास के साथ साथ खल और बिनौला के भाव में भी तेजी देखने को मिलेगी। अतः किसान भाई नरमा कपास बेचने या फिर खल बिनौला का स्टॉक करने से संबंधित अपने सब विवेक से काम लें और फैसला।